बहुत से लोगों ने हमसे पूछा है कि अपने पेरेंट्स को कैसे कन्विंस किया जाए लव या Intercaste Marriage करने के लिए। अब देखो, ये हमारी सोसाइटी में प्रॉब्लम तो है कि जब हम किसी से प्यार करते हैं, love mariage के लिए अप्रोच करना, खासकर ऐसी love mariage के लिए अप्रोच करना जब हमारा जो पार्टनर है वो हमारी कास्ट, हमारी बिरादरी, हमारे रिलीजन का नहीं है, तो पेरेंट्स को कन्विंस करना और भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमारी जो सामाजिक प्रथा इस तरह से बनी हुई है कि हमारे घर वाले कोई भी डिसीजन लेने से पहले सबसे पहले ये सोचते हैं कि उनके आस पड़ोसी क्या कहेंगे, आस पड़ोसी भी छोड़ो, लोग क्या कहेंगे, जात बिरादरी वाले क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे। तो इन सब चक्करों में हम अक्सर ये सोचते सोचते कंफ्यूज रहते हैं कि हम कैसे अपने घर वालों से इस बात का जिक्र करें कि हमें कोई बंदा पसंद है, हम उससे शादी करना चाहते हैं, हमें कोई पार्टनर पसंद है जिससे हम शादी करना चाहते हैं, और या वो इंटरकास्ट है, तो ये तो और बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। आज मैं आपको कुछ ऐसी ही बातें, कुछ ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जो आपके पेरेंट्स को आपकी लव या Intercaste Marriage कराने में, कन्विंस करने में आपकी हेल्प करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले इस channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। channel पर पहली बार है तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि जो भी कोई इस प्रॉब्लम से जूझ रहा है उसको थोड़ा बहुत सोल्यूशन मिल सके। सबसे पहले तो आपका आपके पार्टनर को लेकर के श्योर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है हम अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने तो चलते हैं, पर बातों ही बातों में हमारे पेरेंट्स हमें कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातें बता जाते हैं जिनके चलते हम कन्विंस होने की बजाय कन्विंस होकर आ जाते हैं और अपने उस पार्टनर से ब्रेकअप और रिलेशनशिप तक तोड़ लेते हैं। तो अपने पेरेंट्स के पास जाने से पहले सबसे पहले तो अपना डिसीजन अच्छे से इवेल्युएट कीजिए। किसी भी अट्रैक्शन या इमोशन में आके ये मत डिसाइड कीजिए कि यही वो पार्टनर है जिससे आपको शादी करनी है। शादी जैसे फैसले तक पहुंचने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको एक दूसरे के साथ जाननी पहचाननी चाहिए। सबसे पहले तो आप लोगों का एक इमोशनल कनेक्ट होना चाहिए। अगर आप love mariage के लिए जा रहे हो तो बिना उस इमोशनल कनेक्ट के तो love mariage करना वैसे भी बेकार है। और उसके साथ साथ आपके पेरेंट्स दो चार ही चीज़ें देखते हैं कि आपके पार्टनर का फाइनेंशियल स्टेटस, उसका सोशल स्टेटस, उसकी फैमिली का स्टेटस। फाइनेंशियल स्टेटस एक पल को अगर नहीं भी है पर आपका पार्टनर एक अच्छी एजुकेशन सिस्टम से बिलोंग करता है, उसके पास स्किल सेट है, तो आप फिर भी एक पल को कन्विंस कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत बार कुछ ऐसा इश्यूज भी हो जाता है कि हम अपने पेरेंट्स को तो कन्विंस करने में सक्सेसफुल हो जाते हैं, बट जब हम बाद में जाके अपने पार्टनर के पास जाते हैं तो पता चलता है कि अब हमारा पार्टनर ही रेडी नहीं है, ये रिलेशनशिप तो सिर्फ एक टाइम पास था और वहाँ ब्रेकअप हो जाता है। इसीलिए हर चीज़ को लेकर के श्योर हो जाइए, तभी अपने पेरेंट्स को अपने पार्टनर के बारे में बताएं या उन्हें कन्विंस करने की तरफ कोशिश करें।
सेकंड चीज़ जो आप कर सकते हैं वो है कि अपनी फैमिली में किसी ट्रस्टवर्दी पर्सन को इन्वॉल्व करें जिसे आप अपने रिलेशनशिप या अपनी फ्रेंडशिप के बारे में थोड़ा थोड़ा करके बताना शुरू करें। अब वो ऐसा ट्रस्टवर्दी पर्सन कौन सा होना चाहिए? वो पर्सन ऐसा होना चाहिए आपकी फैमिली का जिसकी आपकी फैमिली में चलती हो, जिसकी बातें आपके पेरेंट्स मानते हो, आपके पेरेंट्स अपने उस फैमिली पर्सन को एक अच्छे दर्जे पे रखते हो और अगर वो आपके पेरेंट्स को बात समझाने की कोशिश करे तो वो ना ना कह पाए। तीसरी बात जो मैं आपको समझाना चाहूँगा वो है कि सारी जिम्मेदारी अपने ऊपर मत लें कि मेरे को अपने पार्टनर को अपनी फैमिली के अंदर इंट्रोड्यूस भी करना है, अपने पेरेंट्स को कन्विंस भी करना है। कभी कभी एक छोटा सा स्टेप भी बहुत सक्सेसफुल हो जाता है। फॉर एग्जांपल love marriage जब आप करते हैं तो या तो वो आपका कोई ऑफिस के लीग होगा या कोई स्कूल कॉलेज का फ्रेंड होगा। ऐसे में आप अपने उस पार्टनर को अपनी फैमिली में एज अ फ्रेंड इंट्रोड्यूस कर सकते हैं और अपने पार्टनर को अपनी फैमिली के साथ एक सेल्फ बॉन्ड बनाने का मौका दें। ऐसे में क्या होता है, जब आपके फैमिली वाले आपके उस पार्टनर को आपके एज अ फ्रेंड जानते हैं या वो रेगुलरली आपके घर में आता जाता है, आपके पार्टनर से आपके फैमिली वाले सोशल मीटिंग्स में मिलते हैं, वो आपको उनके साथ खुश देखते हैं, तो कहीं ना कहीं उन्हें खुद ही रियलाइज़ हो जाता है कि हाँ शायद इन दोनों के बीच में कोई स्पार्क है, ये दोनों साथ में खुश है, हो सकता है हम इनकी अगर आगे रिश्ते की बात चलाएं तो एक सही लड़का हो या सही लड़की हो। तो ऐसे में आपको ज़्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ेगा, आपकी वो छोटी सी स्मॉल इंट्रोडक्शन और उसके बाद आपके पार्टनर का बॉन्ड ही आप दोनों को शादी के रास्ते तक ले जाएगा। चौथी बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा, अक्सर ऐसा होता है कि हमारे घर वाले हमसे पूछते हैं कि क्या आपको कोई और पसंद है, क्या आप love mariage करना चाहते हो। अब ये चीज़ें हो सकता है वो कैजुअली पूछ रहे हों या आपने जो अपना फ्रेंड अपनी फैमिली में इंट्रोड्यूस किया था उसके साथ आपकी बॉन्डिंग देख के पूछ रहे हो, बट ये आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। आप इस अपॉर्चुनिटी को अपने हाथ से ना जाने दें और जब भी भी आपको मौका मिले तो अपने पेरेंट्स से अपने रिश्ते की बात छुपाएं नहीं, क्योंकि अगर आपके छुपाने के बाद उन्हें पता चला तो उनके मन में और एक सेटबैक आएगा और तब आपको उन्हें कन्विंस करने के लिए और ज़्यादा मुश्किल होने वाली है, क्योंकि उस समय आपके पेरेंट्स ये सोचेंगे जब हमने अपने बच्चे से पूछा तब उसने हमें बताया नहीं और अब ये बात हमें किसी तीसरे चौथे पर्सन से जा कर के पता चल रही है। ऐसे में आप अपने पेरेंट्स को एक चीज़ और कर सकते हैं, आप उन्हें अपने पार्टनर की कुछ अच्छी क्वालिटीज़ बता सकते हैं, क्या वो बातें हैं जो आपको उनमें अच्छी लगती हैं, या अगर आप और आपके पेरेंट्स साथ में बैठे कोई सोशल गैदरिंग में हैं, किसी शादी में गए हैं, कोई मूवी देख रहे हैं, कोई सीरियल देख रहे हैं, वहाँ आपको कोई मोमेंट अच्छा लगता है और आप अपने पार्टनर से रिलेट कर पाते हैं, तो वो चीज़ें भी आप अपने पेरेंट्स को बता सकते हैं कि वो जो बंदा है ना मम्मा वो ऐसे करता है, या डैडी मेरी वो जो गर्ल है वो ऐसे करती है। तो धीरे धीरे उनको पता चलेगा कि आप लोगों के बीच में एक स्पार्क है, एक अच्छी क्वालिटीज़ आपके पार्टनर में और वो आपके लिए एक सही पर्सन है। पांचवी और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं आपको कहना चाहूँगा वो ये है, अगर आप कभी भी ये सोच के बैठे हो कि आपने अपने पेरेंट्स को अपने पार्टनर के बारे में बताया, आज आपने बताया और शाम को, रात को या कल वो अग्री करने वाले हैं, तो ऐसा कभी भी नहीं होगा। इसके दो तीन कारण हैं। एक तो हो सकता है उनके माइंड में कुछ पहले से रिलेटेड कुछ सेटबैक्स हों, किसी पर्टिकुलर जगह पे वो अटके हों, कोई तो रीज़न होगा जिस वजह से वो आपकी लव मैरिज या लव Intercaste Marriage को मना कर रहे हैं। तो सबसे पहले उन्हें हड़बड़ी में मनाने की कोशिश कभी भी मत कीजिए, उन्हें टाइम दीजिए और हो सके तो ये जानने की कोशिश कीजिए क्या वो रीज़न है जिस वजह से वो आपकी लव या Intercaste Marriage के अगेंस्ट हैं। इस सिचुएशन में एक सबसे अच्छी बात जो आप अपने पेरेंट्स को समझा सकते हो वो ये है कि अगर आपकी फ्यूचर में अरेंज मैरिज भी होती है तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि सामने वाला पर्सन कैसा होगा। और सबसे बड़ी बात तो एक अनसर्टेनिटी है, क्योंकि अरेंज मैरिज दो चार पाँच मीटिंग में डिसाइड होती है और आपको नहीं मालूम होगा कि आपका पार्टनर कैसे बिहेव करने वाला है, क्या उसके पॉजिटिव्स हैं, क्या उसके नेगेटिव्स हैं। जबकि यहाँ पे आपको आपके पार्टनर के साथ एक इमोशनल बॉन्ड है, कनेक्ट है, आप एक दूसरे को बेहतर समझते हैं और इसके बाद अगर कुछ होता है तो आप अपने डिसीजन की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए रेडी हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।